Ravi Kishan जी, अपना Chandrayaan 3 जो है वो तेईस तारीख को लैंड कर रहा है मून पे, क्या कहना चाहेंगे?
समस्त भारत को, वैज्ञानिक को, हमारे दिल से इसरो को मैं दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ। बहुत सारी शुभकामनाएँ। हर हर महादेव। 25 किलोमीटर पहुँच गया है। इमेजिन खाली 25 किलोमीटर के रेंज पे है और उसके ऑर्बिट में चला गया है हमारा Chandrayaan 3। और ये बहुत बड़ी न्यूज़ है। ये इतनी बड़ी न्यूज़ है, जैसे एक दुखद घटना हुई कि रशियन, उनका रशियन जो स्पेसशिप उनका जो गया था वो टकरा गया। लेकिन यहाँ पर और सबसे बड़ी बात है जो कि भारतवासियों को जानना चाहिए कि पूरा दक्षिण में उतर रहा है। ये Chandrayaan 3 दक्षिण में उतर रहा है, 25 किलोमीटर करीब आ चुका है। और ये तस्वीर आज उसने अभी कुछ ही देर पहले लेटेस्ट भेजी है अपनी। धन्यवाद चंद्रयान और हर हर महादेव। और सब पूरा देश प्रार्थना कर रहा है, लोग दुआएँ कर रहे हैं, जिसको जैसे जैसे अपने धर्म समाज के हैं सब लोग ये प्रेयर कर रहे हैं, क्योंकि ये भारत की उपलब्धि होगी। और रशिया और ची जापान के बाद हम लोग third China and then India, तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है। 23 तारीख को शाम को छह बजकर तीन मिनट पर मैं टीवी के सामने रहूँगा। क्या आप लोग भी रहेंगे? अपने देश का तिरंगा वहां जाएगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये सेफ लैंडिंग करेगा। अभी वो अपनी लैंडिंग का स्पेस देख रहा है, अभी उसकी गति को जो 6000, अ, अ, प्रति घंटा 6000 किलोमीटर थी उसको उसने कम किया है और अभी वो, वो अपने स्पेस को ढूंढ रहा है कि कहाँ उसकी सेफ लैंडिंग होगी। और दक्षिण में मतलब साउथ पोल में उतरना, इसका मतलब समझ रहे हैं कि, आ, वहां पर अभी तक कोई नहीं उतरा। सो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। वहाँ ठंडा होगा, इस वक्त रात है, लेकिन ये जब ये लैंड करेगा तो सूर्य की रोशनी होगी, वो दिन का समय होगा। एक्साइटमेंट अति ज़्यादा है।
तेईस तारीख को आप टाइम्स now Navbharat पे लाइव टेलीकास्ट भी इसको देख सकते हैं, क्या कहना चाहेंगे?
मैं टाइम्स now के सभी दर्शकों को कहूँगा कि भाई आप लोग छह बजकर तीन मिनट पर ज़रूर टेलीविज़न के सामने रहें। अपने भारत की सबसे बड़ी उपलब्धि होने जा रही है। फिंगर क्रॉस जिसको कहते हैं, मैं तो महादेव कहता हूं। और सब लोग आप लोग प्रार्थना करें, दुआएं करें, जो जो आप लोग अपने धर्म मजहब में करते हैं, क्योंकि ये भारत की जीत होगी, भारत की उपलब्धि होगी। वहां जाके चंद्रमा की सिचुएशन क्या है, क्या माहौल है, ऑक्सीजन लेवल क्या है, वहां पानी क्या है, क्या रहने की व्यवस्था भविष्य में हो सकती है, ऐसे बहुत सारे कहते हैं ना गायब में जो गर्भ में छिपे हुए सवालों के जवाब Chandrayaan 3 समस्त भारत को, समस्त विश्व को देगा। ये बहुत बड़ी भारत के वैज्ञानिकों की उपलब्धि है। मैं इसरो को दिल से धन्यवाद, मैं अपने अपनी सरकार को धन्यवाद देना चाहता हूं, यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी को, कि वो सबकी इतनी हौसला अफजाई करते हैं, सबके साथ खड़े रहते हैं। वो सेना हो, वो साइंटिस्ट हो, वो को वैक्सीन के वक्त हो, हर दुख में हर सुख में इस देश को कैसे ऊंचाई पे ले जाना, अगर ये हुआ तो ये उपलब्धि वैज्ञानिकों की होगी, ये उपलब्धि भारत के 140 करोड़ जनता की होगी। आप सभी लोगों को ये सौगात मिलने जा रही है। 23 तारीख को छह बजकर तीन मिनट पर टेलीविजन के सामने जरूर रहिएगा।